मौगंजली के नएगड़ी थाना छीत्र में रहने वाली एक बीस वर्षे युवति को पास के गाउं के ही एक शाधिशुदा युवक ने धोखे में रखकर पहले प्रेम जाल में फसाया उसके बाद सीधी जिले के एक होचल में ले जाकर शारीरिक संबंथ बनाए और अब उ आरोपी की तलाज शुरू कर दी है इस पूरे घटना करम को लेकर सीधी सिटी कोतवाली थाना प्रभारी अविशे को बाध्यायनी जानकारी देते हुए बताया कि पीड़ता 20 वर्षी युवति मौगंजुजिले के नएगड़ी थाना छीत्र की रहने वाली है जिसने थान आरोपी को वह युवति को फोन कर सीधी बुलाया जहां से उसे गांधी चौक स्थित एक होटल लेकर गया जहां उसके साथ सारीरिक संबंद बनाये और उसका वीडियो बनाकर अब वारल कर दिया है। संजज एस्वाल के उपर पूर्व में भी दुशकर्म सहित अवैद मादग पदार्थ के कई मामले दर्ज है। कुछ मामले में पुलिस उसकी तलाश भी कर रही है। फिलहाल सीधी पुलिस ने प्रकरण दर्ज कर आरूपी की तलाश शुरू कर दी है। 376 के अंतरगत मामला पंजी पद्र कर लिया गया। विवेशना में है। आरूपी अभी अभी दस्त्याब दिया। अभी उनके दोरा कुछ प्रस्तुत नहीं किया गया है। जानकारी में आया है तो विवेशना के दौरान उसको लेंगे। अभी तो विवेशना के चीज़े हैं। अभी तो उनके दौरा यही बताया गया है कि हम साथ में आये। अभी जानकारी में प्राप्ति है कर दो कर अधर अधर से राज की इसके पहले। विवेश्णा की जा रही है यह जिस छेत्र की रहने वाली है वहां के संबंदित थाने से संपर्क किया गया है ऐसी कुछ जानकारिया प्राप्त हो रही है इनके द्वारा पूर में भी प्रक्रम बने गारे हैं